हाय गाइस, आप देख रहे हैं वन डॉट winner education और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रेपो रेट्स के बारे में। रेपो रेट्स एक्चुअली होती क्या है और यह किसके द्वारा लगाई जाती हैं, किसके ऊपर लगाई जाती हैं, यह सब कुछ जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑल ऑफ आता है क्वेश्चन हमारा, रेपो रेट्स है क्या चीज़। तो रेपो रेट्स दोस्तों, जैसे किसी व्यक्ति को ज़रूरत होती है रुपयों की, पैसों की, और उसके बैंक अकाउंट में पैसे नहीं होते तो वह बैंकों से जो है कर्ज के रूप में बोरो करता है। उसी प्रकार यदि बैंकों के पास पैसे की कमी होती है तो वह हमारी बैंक, केंद्रीय बैंक आरबीआई से जो है उधार लेते हैं। मतलब छोटे बैंक जो है वह केंद्रीय बैंक आरबीआई से उधार लेते हैं। तो जो आरबीआई है वह इन छोटे बैंकों को जो धन देती है, जो पैसे देती है, वह किसी विशेष ब्याज दर पर देती है। तो जो विशेष ब्याज दर आरबीआई द्वारा लगाई जाती है इन छोटे बैंकों के लिए, यही है रेपो रेट्स। इसी को कहते हैं रेपो रेट्स। तो जो छोटे बैंक्स हैं, कमर्शियल बैंक हैं, वो आरबीआई से कर्ज तभी लेते हैं जब पैसे की कमी होती है और लोन की मांग जो है मार्केट में अधिक होती है। इसलिए बाज़ार की मांगों को पूरा करने के लिए जो हमारे कमर्शियल बैंक हैं वह आरबीआई से पूंजी प्राप्त करने के लिए रेपो रेट्स के अनुसार उधार लेते हैं। दोस्तों, जो छोटे बैंक्स हैं यह कर्ज चुकाते समय रेपो रेट्स के साथ ही बैंक को पूरा पैसा वापस करते हैं। यानी जो रेपो रेट्स है वह आरबीआई द्वारा, केंद्रीय बैंक आरबीआई द्वारा लगाई गई छोटी बैंकों के लिए एक ब्याज दर है। तो अब आप जान चुके होंगे रेपो रेट्स क्या है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा,
रेपो रेट्स का आम आदमी के ऊपर क्या असर पड़ता है। तो रेपो रेट्स का आम आदमी के ऊपर क्या असर पड़ता है देखते हैं। अगर बैंक को कम ब्याज दर पर आरबीआई से लोन मिल रहा है, यदि जो बैंक हैं हमारे वह आरबीआई से लोन लेते समय उनको कम ब्याज दर पर लोन मिल रहा है तो वह अपने ग्राहकों को भी सस्ते ब्याज दर पर लोन प्रोवाइड करेंगे। अर्थात रेपो रेट जो है वह कम होने पर ग्राहकों को भी जो है, बैंक के ग्राहकों को फायदा होता है, इससे उनको कम ब्याज दर पर, सस्ते ब्याज दर पर लोन बैंकों से प्रोवाइड होता है। तो रेपो रेट्स का सीधा असर जो है बैंक ग्राहकों पर, बैंक के ग्राहकों पर पड़ता है जिन्होंने बैंकों से लोन ले रखा है। आइए अब जानते हैं रिवर्स रेपो रेट क्या है। रिवर्स रेपो रेट के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, जो कमर्शियल बैंक है, हमारे छोटे बैंक कमर्शियल बैंक हैं, यह अपना काम दिन भर करने के पश्चात, दिन भर इनका काम होने के पश्चात जो बची हुई धनराशि होती है उसको टीबीआई के पास जमा कर देते हैं। टीबीआई जो है यह आता है आरबीआई के अंडर में आता है। तो टीबीआई में जो धनराशि जमा कर देते हैं तो इस टीबीआई के पास जमा हुई धनराशि पर आरबीआई जो है इन कमर्शियल बैंकों को जो है एक ब्याज प्रोवाइड करता है, उसे रिवर्स रेपो रेट कहा जाता है। यानी बैंकों द्वारा वापस की गई आरबीआई को जो धनराशि है उस पर आरबीआई फिर से उनको जो है ब्याज प्रोवाइड करता है, इसे ही जो है रिवर्स रेपो रेट कहा जाता है। यह रेपो रेट जो है रिवर्स रेपो रेट हमेशा जो है रेपो रेट से कम होती है, यानी जो आरबीआई ब्याज लगाता है बैंकों के ऊपर उससे कम ब्याज देता है जब बैंकें उसके पास पैसा जमा करती हैं तब। तो रिवर्स रेपो रेट हमेशा कम होता है रेपो रेट के, रेपो रेट के से कम होता है हमेशा रिवर्स रेपो रेट। तो आप जान चुके होंगे रिवर्स रेपो रेट क्या है।